Hello students, स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। मेरा नाम है Yoganshu Saxena और आज की इस वीडियो में मैं आपको class 12 की chemistry का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर Solutions पढ़ाने जा रहा हूँ। तो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। तो सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं कि इस चैप्टर में, Solution चैप्टर में हम किन किन टॉपिक्स को स्टडी करेंगे। First of all we will study about the definition of a solution. Then after we will study about types of solutions and method for expressing concentration of solutions. There are two methods, one is quantitatively and another one is qualitatively. So let's continue. So first of all we have to know about what are mixtures. तो जनरली हम बोल सकते हैं कि मिक्सचर क्या होता है। जैसे मान लीजिए किसी भी दो सब्सटेंस को आपस में मिक्स कर देते हैं तो वो एक मिक्सचर प्रिपेयर हो जाता है उसमें। तो अगर बात की जाए तो मिक्सचर कितने टाइप्स के होते हैं, तो मिक्सचर जनरली दो टाइप्स के होते हैं। तो जिनमें पहला हो, पहली कैटेगरी जो होती है उसको हम लोग कहते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। तो होमोजीनियस से अगर बताया जाए तो होमो का मतलब होता है सेम और जीनियस का मतलब होता है concentration. मतलब कि एक ऐसा मिक्सचर जिसकी concentration पूरी जगह पर, हाँ मतलब पूरे के पूरे मिक्सचर में सेम रहती है, ठीक है। तो अ, अ, इसका एग्जांपल हम क्या बोल सकते हैं, फॉर-, जैसे कि एयर, एयर अगर बात, बात की जाती है तो उसकी जो कंपोजिशन होती है, फॉर एग्जांपल उसमें जो नाइट्रोजन की जो परसेंटेज होती है वो हम किसी भी जगह की एयर में कंपेयर करें वो हमेशा सेम ही रहने वाली है। वै-, वैसे ही अगर बात की जाए वाटर में बात करी जाए तो उसमें जितने भी वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हर वाटर में सेम ही रहने वाले हैं, चाहे उसका कोई भी सोर्स हो जाए, ठीक है। और हमारा इसका एक एग्जांपल सबसे अच्छा क्या हो जाएगा, शुगर solution. अब मान लीजिए अगर हमने कोई शुगर solution को प्रिके-, प्रिपेयर किया है तो ऐसा नहीं अगर वो उसमें, अ, शुगर जो है वो परफेक्टली उसमें डिजॉल्व होगी तो उसका मतलब ये नहीं है कि जो उसमें ऊपर वाला लेवल जो होगा शुगर का वो अच्छे से उसमें उससे ज़्यादा मीठापन होगा या फिर जो नीचे वाला होगा उसमें कम मीठापन होगा, ऐसा नहीं है। उसमें क्या होगा, जो उसकी स्वीटनेस जो होगी वो थ्रू आउट द मिक्सचर हमेशा कैसी रहेगी, कॉन्स्टेंट रहने वाली है, ठीक है। तो इसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट कैटेगरी जो होती है उसका नाम क्या है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर। तो इसका जस्ट अपोजिट क्या होता है, मतलब एक ऐसा मिक्सचर जिसकी concentration जो होती है वो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग रहती है। तो इसका सबसे अच्छा एग्जांपल क्या होगा, फॉर एग्जांपल अगर हम, अ, सैंड या फिर यानी जो रेत जो होती है उसको पानी में मिक्स कर देते हैं तो उसमें क्या होता है, जैसे रेत के पार्टिकल्स जो होते हैं वो पूरे के, अ, वॉ-, वॉल्यूम, वाटर के वॉल्यूम में हर जगह पर कांस्टेंट नहीं रहते हैं, कहीं पर ज़्यादा पार्टिकल्स हो जाते हैं, कहीं पर कम पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप यहाँ पे इस पिक्चर में देख भी सकते हैं, ऐसे ये जो ग्लास दिखाया गया है ये सैंड और वाटर का मिक्सचर था। तो कुछ टाइम तक तो ये ठीक रहा, लेकिन जैसे कि टाइम हमारा पास होता गया तो क्या वो सारे के सारे सैंड पार्टिकल्स होते वो नीचे आकर के सेडिमेंट हो गए जाकर के। तो इस टाइप के मिक्सचर को हम लोग क्या बोलते हैं, हेट्रोजीनियस मिक्सचर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टडी करते हैं definition of solution के बारे में, ठीक है। तो अगर आज जैसा कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं कि definition of solution अगर बताई जाए तो उसे कहते हैं a solution is a homogeneous mixture of two और मोर देन टू कंपोनेंट्स। तो solution क्या होता है, solution एक ऐसा होमोजेनियस मिक्सचर होता है जिसमें दो या फिर दो से अधिक कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है।
और इस चैप्टर में हम लोग जो स्टडी, जिस टाइप के solution को स्टडी करने वाले हैं वो सारे के सारे बाइनरी Solutions होते हैं। आप समझ रहे होंगे कि बाइनरी जो नंबर टर्म जो है वो एक्चुअली कंप्यूटर में यूज़ किया जाता है, क्योंकि उसमें जो बाइनरी लैंग्वेज, जो कोडिंग लैंग्वेज होती है कंप्यूटर की, उसमें दो ही डिजिट्स यूज़ किए जाते हैं, जो हैं ज़ीरो और वन। ठीक है, तो यहाँ पर भी सेम लगभग कुछ जो मिलता जुलता मतलब ये है, जैसे कि बाइनरी solution का मतलब होता है कि एक ऐसा solution जिसमें केवल और केवल दो कंपोनेंट्स होते हैं। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए उसमें अगर डिवाइड किया जाए तो कंपोनेंट्स जो होते हैं, जो जो कंपोनेंट थोड़ा कम अमाउंट प्रेजेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं, सॉल्यूट कहते हैं, और जो ज़्यादा अमाउंट प्रेजेंट होता है उसे क्या कहते हैं हम लोग, सॉल्वेंट कहते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर हम वाटर में शुगर को ऐड कर देते हैं तो वो हमारा क्या प्रिपेयर हो जाता है, शुगर solution प्रिपेयर हो जाता है जाकर के। ठीक है, तो हम इसमें क्या बोलेंगे, जाहिर सी बात है इसमें वाटर जो होता है वो थोड़ा ज़्यादा अमाउंट प्रेजेंट होता है, तो इसलिए यहाँ पर वाटर क्या होगा हमारा, वाटर हमारा सॉल्वेंट है। ठीक है, और जो सॉल्यूट सॉल्यूट यहाँ पे क्या हो जाएगी, शुगर, क्योंकि वो वाटर के रिलेटिवली थोड़ा सा कम अमाउंट प्रेजेंट होता है, इसलिए शुगर यहाँ पर क्या हो जाएगी, सॉल्यूट हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं Types of solutions के बारे में। ठीक है, तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक टेबल दिखाई जा रही है, इसमें बहुत सारे टाइप्स के solution दिए गए हैं। हम जानते हैं कि कोई भी मैटर जो होता है उसके तीन स्टेट होते हैं, फिर बोले तो मैटर जो होते हैं वो थ्री स्टेट में एग्जिस्ट कर सकते हैं। वो क्या होते हैं, लिक्विड, गैस और सॉलिड्स। तो इसी बेस पर ये तीन टाइप में, हाँ, जैसे कि तीन टाइप जो स्टेट होते हैं वो तीन टाइप का solution प्रिपेयर करते हैं। इस हिसाब से टोटल जो होते हैं वो नाइन टाइप के Solutions हो सकते हैं। तो जैसा कि आप टेबल में देखते हो हमारा फर्स्ट कॉलम जो है उसमें सॉलिड है, तो एक एक करके हमने जैसे तीन बार हमने यहाँ पर लिक्विड लिक्विड लिए लिक्विड लिए हुए हैं, उसके बाद इसमें गैस आ रहे हैं, उसके बाद में सॉलिड्स हैं। ठीक है, तो जिसमें सॉल्वेंट जो होता है वो लिक्विड होता है, उसे हम लोग कहते हैं लिक्विड Solutions, जिनमें गैस होता है उन्हें कहते हैं गैसियस Solutions, और जिनमें सॉलिड होता है उन्हें कहते हैं सॉलिड Solutions. और इनमें डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे सॉल्यूट्स होते हैं। अगर हम एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं, जैसे कि एक ऐसा एग्जाम्पल जिसमें लिक्विड जो है वो सॉल्वेंट होना चाहिए और सॉलिड क्या होना चाहिए, सॉलिड। अब जैसा हमने अभी आपको पहले बताया था कि सॉल्वेंट क्या होता है, जो ज़्यादा अमाउंट प्रेजेंट हो तो आपके दिमाग में एक ऐसी पिक्चर बन जानी चाहिए कि इसमें सॉल्वेंट थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में ले रखा है और सॉल्यूट क्या है, कम अमाउंट में है। अब जैसे हम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे शुगर या फिर सॉल्ट को अगर हम वाटर में डिजोल्व करते हैं तो क्या होता है, वाटर साइड से पास उसमें ज़्यादा अमाउंट प्रेजेंट होता है और शुगर या फिर सॉल्ट जो होता है वो कम अमाउंट प्रेजेंट होता है। तो यानी ये इसका एक बहुत ही परफेक्ट एग्जाम्पल बन जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट टाइप पे बढ़ते हैं जो है लिक्विड इंटू लिक्विड का। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोविड का टाइम चल रहा है तो इसमें हम लोग बहुत टाइप के सैनिटाइजर्स यूज़ करते हैं, तो वो एक्चुअली होता है क्या है कि उसमें वाटर में अल्कोहल की मात्रा मिलाई जाती है, एक निश्चित अमाउंट उसमें मिला दी जाती है, तो इसका एक अच्छा एग्जाम्पल हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वाले पर मूव ऑन करते हैं, तो वो है लिक्विड इनटू गैस का। अब जैसे कि हम लोग पता है जैसे हम लोग कहाँ से रिस्पायर करते हैं, एयर से रिस्पायर करते हैं। हम लोग को ऑक्सीजन कहाँ से, एटमॉस्फेयर से इजीली मिल जाती है, लेकिन जो मरीन या फिर एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उनको ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है, वो मिलती है उनको वाटर से, क्योंकि ऑक्सीजन जो होती है वाटर में पहले से ही डिजॉल्व रहती है। तो अगर हम बताएं कि लिक्विड इनटू गैस का solution का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा उसमें, तो वो हो जाएगा ऑक्सीजन जो कि वाटर में डिजॉल्व रहती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
कि एक ऐसे ऐसे solution जिसमें गैस जो है वो सॉल्वेंट होना चाहिए और सॉल्यूट क्या है, सॉलिड होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे कि अगर आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा तो उसको बता दिया जा रहा है कि ऐसे कुछ कंपाउंड्स होते हैं, कुछ ऐसे हाइड्राइड्स फॉर्म होते हैं, थोड़े जो ऐसे एलिमेंट्स जिनका मास थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है, ठीक है, तो वो कुछ ऐसे हाइड्राइड फॉर्म करते हैं जिन्हें हम लोग कहते हैं इंटरस्टिशियल हाइड्राइड्स। अब फॉर एग्जांपल अगर बताते हैं ऐसे कि पैलेडियम जो होती है, पैलेडियम जाहिर सी बात है थोड़ा सा वो ट्रांजिशन एलिमेंट होता है, उसका मेटल का जो एटम का साइज होता है वो काफ़ी बड़ा होता है और उसके रेस्पेक्ट में हाइड्रोजन एटम का साइज काफ़ी छोटा होगा, तो इसीलिए इनका जो हाइड्रो हाइड्राइड जो फॉर्म होता है वो जैसा कि पिक्चर में देख सकते हैं वो इस टाइप का होता है। यहाँ पर जो ग्रे रंग के स्फीयर्स हैं वो हमको क्या दिखा रहे हैं कि जो पैलेडियम मेटल जो होता है वो उसको शो कर रहे हैं। कोई भी मेटल ले सकते हैं, यहाँ पर ट्रांजिशन वाला है, और जो स्मॉल स्फीयर्स यानी वो क्या शो कर रहे हैं हमारे हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन शो कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या बोल सकते हैं, इसे ज़्यादा अमाउंट में आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, इसमें है गैस प्रेजेंट है, और कम अमाउंट में क्या प्रेजेंट है, इसमें है सॉलिड प्रेजेंट है। तो उसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा इसमें, H two gas present in palladium metal, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसमें एग्जांपल ये है कि गैस इन लिक्विड का। तो गैस इन लिक्विड हम क्या देखते हैं, जैसे हमारा एटमॉस्फेयर ही बता सकते हैं उसमें क्या है, ऐसे एयर जो होती है, एयर में क्या वाटर वेपर्स हमेशा से प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो ये उसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है। आगे पूछ रहा है उसमें गैस इन गैस का। अब सब जानते हैं कि air is a mixture of different type of gas, for example nitrogen, oxygen, carbon dioxide etcetera etcetera, ठीक है। तो इसलिए एयर क्या है, एयर भी एक काफ़ी अच्छा गैस इंटू गैस का solution बन जाता है, ठीक है। चलिए आगे मूव ऑन करते हैं, वो है सॉलिड इंटू सॉलिड का। अब जैसे आजकल जो जितने भी व्हीकल्स होते हैं, ऑटोमोबाइल्स होते हैं, उनमें जो उनके आगे के जो रिम्स होते हैं, व्हील्स जो होते हैं, वो एलॉय मेटल के बनाए जाते हैं। एलॉय जनरली क्या होता है, जैसे मान लीजिए दो मेटल जिनकी प्रॉपर्टीज अलग अलग होती है, अगर उनको आपस में मिला दिया जाता है तो जो नया टाइप का हमारा जो सब्सटेंस फॉर्म होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, एलॉय कहते हैं। अब जैसे हमने आपको बताया कि अभी मेटल्स हम लोग मिक्स कर रहे हैं तो मेटल क्या होते हैं, जाहिर सी बात सॉलिड स्टेट प्रेजेंट होंगे वो, तो इसीलिए हम क्या कह सकते हैं जो एलॉय होते हैं वो सॉलिड इंटू सॉलिड का एक काफ़ी अच्छा solution होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आ रहा है कि सॉलिड इंटू लिक्विड का। तो ये थोड़ा टिपिकल एग्जांपल होता है, इसको आपको याद रखना पड़ेगा। वो है मरकर, मरकरी का जो अमलगम होता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, मर्क्यूरिक सल्फाइड कहते हैं। ये पिक्चर में आप जैसे देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार का दिखता है। तो इसमें सॉलिड इंटू लिक्विड, सॉलिड इसका मतलब क्या है, मेटल, और लिक्विड यहाँ पर जो इसका अमलगम फॉर्म हो रहा होता है, जिसका कंपाउंड होता है वो लिक्विड स्टेट प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब हमारा जो लास्ट टाइप हो रहा है वो है इसमें सॉलिड इन गैस का। तो ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। ये है कि कैम्फर यानी जो कपूर जो होता है वो नाइट्रोजन गैस में, इसमें नाइट्रोजन गैस क्या है ज़्यादा अमाउंट प्रेजेंट होगी और कैम्फर क्या है थोड़ा कम अमाउंट प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो ये हमारे हो गए हमारे टाइप ऑफ solutions के। तो आपको बताया हमने ऐसे कि solution कितने टाइप के होते हैं, लिक्विड Solutions, गैसेस Solutions और सॉलिड Solutions. चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है वो है concentration of a solution. तो सबसे पहले जानते हैं concentration of solution क्या होता है। ऐसा कि आप स्क्रीन देख सकते हैं, आप चाहे इसको नोट भी कर सकते हैं कि जो इसकी डेफिनेशन लिखी हुई, the amount of solute dissolved per unit solvent under normal condition is called concentration of the solution. हम वही पुराना वाला एग्जांपल लेते हैं, शुगर solution का है। उसमें क्या है, ऐसे मान लीजिए एक हम एक गिलास पानी लेते हैं तो उसमें एक निश्चित मात्रा में ही हम उसमें शुगर को डिजोल्व कर सकते हैं, उसके बियॉन्ड उसमें हम उसमें नहीं ऐड कर सकते हैं। ऐसा क्यों होता है कि सॉल्वेंट की भी एक लिमिट होती है, एक एक्सटेंट होता है कि उसके बाद उसमें कोई भी सॉल्यूट जो होता है वो डिसॉल्व नहीं किया जा सकता है। अंडर नॉर्मल कंडीशंस में बात इसलिए की गई कही गई है क्योंकि अगर मान लीजिए हम जैसे कंडीशन चेंज करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम उसी वाटर का जो solution का जो टेम्परेचर बढ़ा दें तो उसमें अभी हम शुगर और ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर अंडर नॉर्मल कंडीशंस टर्म का जो यूज़ करना है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए अब जानते हैं कि method for expressing concentration of solution. अब जैसे मान लीजिए कोई भी, किसी भी solution concentration जो होती है वो हम कितने टाइप से एक्सप्रेस कर सकते हैं। वो दो टाइप्स क्या क्या होते हैं, पहले मेथड्स जो होते हैं उन्हें कहते हैं qualitative methods, और नंबर टू जो होता है उसे हम लोग कहते हैं quantitative methods, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए हम किसी भी पर्सन को डिफाइन करना चाहते हैं तो क्या कह सकते हैं, सबसे पहली बात तो उसका क्वालिटी के बेस पे डिफाइन कर सकते हैं कि उसके अंदर कितने क्वालिटीज प्रेजेंट है, उसके अंदर क्या स्पेशलिटीज हैं, क्या उसके अंदर कमियां हैं, ठीक है। और दूसरा तरीका है उसकी क्वांटिटी, मतलब कि उसकी कैपेसिटी कितनी, उसकी क्षमता कितनी, उसका उसके पास कितना पोटेंशियल है, फिर कैलिबर है, ठीक है। सेम यही हमारा केस किसके साथ अप्लाई होता है, solution के साथ में अप्लाई होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसमें स्टडी करने जा रहे हैं क्वालिटेटिव के qualitative मेथड के अकॉर्डिंग। अब इसमें हमारा जो पहला टाइप होता है उसे कहते हैं हम लोग डाइल्यूटेड Solutions. आप अगर केमिस्ट्री लैब में अभी कभी आप गए होंगे तो आपने देखा होगा कि उसमें काफ़ी सारे एसिड्स जो होते हैं वो डाइल्यूट फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, और बहुत सारे उसमें एसिड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, कंसनट्रेटेड Solutions की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। अब इनका यहाँ पे मतलब क्या है, अब जैसे कि हमारा वाटर जो है अगर उसमें एसिड की मात्रा काफ़ी कम होती है, ठीक है, इसका मतलब अगर स्ट्रेंथ जो है एसिड की वो काफ़ी कम है तो हम उसको क्या क्या बोलते हैं, डाइल्यूट एसिड बोल देते हैं, ठीक है। यानी वो कैसा, किस टाइप का solution है हमारा, डाइल्यूट solution हो जाएगा, ठीक है। अब कंसनट्रेट की बात करते हैं, इसका मतलब क्या है कि उसमें डाइल्यूट से थोड़ा ज़्यादा अमाउंट प्रेजेंट होता है, इसीलिए उसको क्या कहते हैं, कंसनट्रेटेड solution कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे कौन कौन से मेथड्स हो गए, ये हमारे qualitative methods हो गए, क्योंकि उसकी क्या प्रॉपर्टी के आधार पे है, क्योंकि डाइल्यूटेड solution क्या होते हैं, उनकी स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम होती है, उनकी प्रॉपर्टीज भी थोड़ी वीकर रहती हैं, लेकिन कंसनट्रेटेड Solutions क्या होते हैं, उनकी स्ट्रेंथ थोड़ी ज़्यादा होती है, उनकी प्रॉपर्टीज भी आराम से शो हो जाती हैं, ठीक है। चलिए आगे मूव ऑन करते हैं। हमारी नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, quantitative methods. अब इसके हमारे थोड़े सेवरल टाइप्स होते हैं। सबसे पहले उनको जरा एक बार एक नज़र दौड़ा लेते हैं उन पे क्या क्या है। हमारा पहला टॉपिक क्या है, mass percentage, next is volume percentage, next is mass by volume percentage, then parts per million, then mole fraction and at last molarity and molality, ठीक है। तो इनको हम आगे वन बाय वन स्टडी करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमारा टर्म आ रहा है वो क्या है, mass percentage. अब इनके बारे में आपको ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वैसे इनका बस न्यूमेरिकल आता है इनके ऊपर है और फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सिंपल टॉपिक है, ठीक है।
अब जैसे सबसे पहले इसका हम लोग फॉर्मूला देख लेते हैं। फॉर्मूला क्या है, mass percentage of the component क्या होता है कि mass of the component into hundred upon total mass of the solution. अब मान लीजिए आपको एग्जाम देकर आए हैं तो आपसे अगर मान पूछते हैं कि आपके कितने परसेंटेज बने जा करके उस एग्जाम में, तो कैसे निकालते हैं कि जितने आपके ऑब्टेन्ड मार्क्स होते हैं, मतलब कि आपने इतने मार्क्स प्राप्त किए तो वो पहले उसको ऊपर लिख देते हैं, जहाँ पे ऐसे जो यहाँ पे क्या लिखा हुआ मास ऑफ द कंपोनेंट की जहाँ पे आप क्या लिख देंगे, ऑब्टेन्ड मार्क्स लिख देंगे, डिवाइडेड बाय मैक्सिमम मार्क्स कितने होते हैं, मतलब उसकी कितना उसमें मैक्सिमम वैल्यू उसकी क्या थी, और पूरी वैल्यू कैसे मल्टीप्लाई कर देते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, तो सेम यहाँ पर भी ऐसे मान लीजिए कोई भी solution में हम किसी भी कंपोनेंट का mass percentage निकालना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे, तो उसमें mass of the component into hundred upon उस पूरे solution का मास कितना है। ठीक है, अब जरा इसका यूज देख लेते हैं। ये जनरली किसमें यूज किया जाता है, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन इसका यूज होता है। देखिए आपने कभी देखा भी होगा जितने भी पैकेज चीज़ें होते हैं, फॉर एग्जांपल बिस्किट की बात कर लेते हैं, आप यहाँ पिक्चर में देख भी सकते हैं, उसके पीछे उसमें कंपोजिशन लिखा होता है वो जनरली किसमें होता है, वेट बाय वेट परसेंटेज में होता है। फॉर एग्जाम्पल उसमें कितना ग्लूकोज अवेलेबल है, कितना कार्बोहाइड्रेट है, कितना उसमें फ्लोर अवेलेबल होता है। ठीक है, तो ये सारे के सारे किसमें एक्सप्रेस किए जाते हैं, mass percentage में एक्सप्रेस किए जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो आने जा रहा है वो है volume percentage. ठीक है, volume percentage वाला सेम ही है। अब वैसे पिछले वाले केस में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वो था मास पे था। अब ये वाला पूरा किस पे डिपेंडेंट होता है, ये वॉल्यूम पे डिपेंडेंट होता है। अब मान लीजिए कोई लिक्विड इंटू लिक्विड को solution प्रिपेयर किया हमने, ठीक है, ऐसे सैनिटाइजर की बात कर लेते हैं, तो उसमें क्या होता है, हम पहले इथेनॉल को वाटर में मिलाते हैं, तो इथेनॉल भी लिक्विड होता है और हमारा वाटर भी लिक्विड होता है। तो पहले क्या हम अगर मान लीजिए कह रहे हैं कि इथेनॉल का यहाँ पे volume percentage कितना है, तो कैसे निकालेंगे उसको कि वॉल्यूम ऑफ गिवन कंपोनेंट, यानी कि इथेनॉल का कितना वॉल्यूम हमारे पास है अपॉन टोटल वॉल्यूम, यानी टोटल हमारा जो solution है उसका वॉल्यूम कितना है, और पूरी वैल्यू को हम लोग हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जो हमारी वैल्यू आएगी उसे हम लोग क्या कहेंगे, volume percentage of ethanol in the solution. ठीक है, अब इसका अगर यहाँ पे हम एप्लीकेशन देखने जा रहे हैं तो ये भी जनरली इंडस्ट्रियल केमिकल्स में ही यूज़ किया जाता है। ऐसे केमिकल्स जो कि किसमें कौन से स्टैंड पाए जाते हैं, लिक्विड स्टैंड पाए जाते हैं। सर ने आपको ये बता दिया कि वो किसमें यूज़ करते हैं हम लोग, सैनिटाइजर में यूज़ कर लेते हैं। और फॉर एग्जाम्पल ऐसे मान लीजिए काफ़ी फ्लोर क्लीनिंग फ्लोर क्लेंजर्स आते हैं उसमें, तो उसमें हम लोग इसमें यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, आगे वाले पे अगर आते हैं तो उसका वो वाला फॉर्मूला कौन सा है, mass by volume percentage. Mass of the component वो क्या होता है, ठीक है, mass of component into hundred upon total volume of solution. अब जैसे हमने पहले वाले में क्या पढ़ा था कि मास ऑफ मास क्या उस कंपोनेंट का है और उसको मास ऑफ solution से ही डिवाइड कर दिया था। नेक्स्ट वाले में देखा था कि वॉल्यूम ऑफ solution क्या है, उसको वॉल्यूम ऑफ कंपोनेंट वाले से कैलकुलेट कर लिया था हमने। लेकिन इस वाले में क्या मास बाय वॉल्यूम का मतलब ये है कि सॉल्यूट सॉल्यूट का तो इसमें या फिर कंपोनेंट का तो मास होगा, लेकिन पूरे solution का क्या लिखें, वॉल्यूम लेंगे इसमें। ठीक है, इसका एप्लीकेशन किसमें होता है, ये जनरली जो हमारे जो मेडिसिन वगैरह होते हैं फिर फार्मास्यूटिकल जो कंपनीज होती हैं, ये सारे के सारे उसमें यूज़ किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल कोई भी सिरप वगैरह होता है तो सिरप की अगर आप पीछे कभी कंपोजिशन देखेंगे जा करके तो जनरली इसी फॉर्म में लिखा हुआ होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब अगर अगला वाला आ रहा है वो है हमारा parts per million, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग पीपीएम भी कहते हैं। अब जैसे अगर बात कर लेते हैं कोई ऐसी चीज़ है या फिर जो उसकी मात्रा solution में बहुत कम अवेलेबल होती है तो उसको हम लोग किस में एक्सप्रेस कर लेते हैं, parts per million में। अब जैसे मान लीजिए बात कर रहे हैं हम लोग सॉल्ट, हमारा जो सी होता है उसका वाटर कैसा होता है, थोड़ा खारा होता है, सॉल्टी होता है, तो उसमें बाकी सारे मिनरल्स की मात्रा जो होती है बहुत कम होती है। तो अगर उसमें हम निकालने जाएंगे तो उसकी जो क्वांटिटीज़ होती हैं वो पूरे वॉल्यूम के रेस्पेक्ट में बहुत ही ट्रेस अमाउंट प्रेजेंट होता है। तो इसीलिए उसके लिए हम किस में एक्सप्रेस करते हैं, पीपीएम में एक्सप्रेस करते हैं। उसका फॉर्मूला क्या होता है, number of parts of component, मतलब कि एक निश्चित वॉल्यूम में जो हमारा कंपोनेंट जिसकी हम पीपीएम निकालना चाह रहे हैं वो उसके कितने पार्ट्स अवेलेबल है into ten to the power six. अब जैसा कि आप जानते हैं मिलियन का मतलब कितना होता है, अगर हिंदी में उसको बताएं एक मिलियन मतलब बराबर होता है दस लाख। तो अगर दस लाख अगर हम कैसे लिखे हैं टेन टू the power six की फॉर्म में, और उसको पूरा किसे डिवाइड कर दें कि मतलब उस वॉल्यूम में टोटल कितने हमारे पास पार्ट्स अवेलेबल हैं, किसके, पहले वाले कंपोनेंट के और दूसरे वाले कंपोनेंट को दोनों का ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, total number of parts of the solution आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अब जैसा कि आप स्क्रीन देख सकते हैं क्या लिखा हुआ, it is used to express the concentration when any component of the solution is present in very trace quantities in it. ठीक है, तो आप एग्जांपल भी देख सकते हैं जो हमने आपको बताया था। अब जैसे कि अभी पोल्यूशन का लेवल काफ़ी बढ़ गया था कुछ दिनों में पिछले, तो उसमें हम लोग कैसे निकालते थे कि उस एक वॉल्यूम एयर में, एक यूनिट वॉल्यूम एयर में कितने पीपीएम और अदर गैस या फिर अदर इम्प्योरिटीज प्रेजेंट होती हैं। तो इस, इस, इस हिसाब से हम लोग क्या निकालते थे उसमें कि पॉल्यूशन का लेवल क्या है किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पर। ठीक है, आगे वाले पे मूव ऑन करते हैं, वो है Mole fraction. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इस पे भी काफ़ी न्यूमेरिकल्स भी आते हैं। तो इसका Mole fraction का फॉर्मूला देख सकते हैं। सबसे पहले Mole fraction के लिए आप पहला टर्म देख लेते हैं, मोल क्या चीज़ होती है। ठीक है, तो मोल हम लोग कैसे निकालते हैं, आप पढ़ा भी होगा शायद नाइन्थ या इलेवन पढ़ा होगा इस चीज़ को। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, number of moles of substance is equal to given mass upon molar mass of the substance. अब जैसे मान लीजिए आपको कह रहे हैं कि किसी भी चीज़ का नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं, तो कैसे निकालेंगे कि जितना हमको क्वेश्चन में उसका मास गिवन होता है अपॉन जितना उसका एक मोल यूनिट, एक मोल सब्सटेंस का जितना मास होता है। ठीक है, तो उसको यहाँ पे डिवाइड कर देंगे इससे, तो हमारे क्या आ जाएंगे, नंबर ऑफ मोल्स हमको पता चल जाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। Mole fraction of component is equal to number of moles of given component upon total number of moles of all components. ठीक है, तो ये इसका ये हमारा फॉर्मूला होता है, जो हमारा नीचे जो सेकंड, सेकंड लेवल पे लिखा हुआ है वो हमारा मेन फॉर्मूला है। वो क्या है, number of moles of given component, मतलब जिसका Mole fraction निकालना चाहते हैं उसके नंबर ऑफ मोल्स कितने प्रेजेंट हैं। ठीक है, तो उससे हम लोग ऊपर रख देंगे upon total number of moles कितने solution में। इसको आगे हम थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन कर देते हैं वो क्या चीज़ है। ठीक है, सबसे पहले mole fraction of solute is equal to number of moles of solute upon number of moles of solute plus number of moles of solvent. अब जैसे मान लो बता रहे हैं, हम कह रहे हैं, कोई पूछ रहा है कि आप यहाँ पे ये हमारा solution गिवन है, इसमें सॉल्यूट का Mole fraction क्या चीज़ होगी, कैसे निकालेंगे इस चीज़ को कि सबसे पहले सॉल्यूट के उस solution में कितने नंबर ऑफ मोल प्रेजेंट हैं। तो जैसे हमने आपको पीछे फॉर्मूला बताया था, क्या बताया था, given mass upon molar mass. उससे हम लोग क्या निकालेंगे, नंबर ऑफ मोल सॉल्यूट निकाल लेंगे और उसको कैसे डिवाइड कर देंगे, Number of moles of solute plus number of moles of solvent. कैसे निकालेंगे, जैसे हमने पिछले वाले में बता दिया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका एक जनरल हमारा फॉर्मूला आ जाएगा। जैसे इसमें लिखा भी हुआ है कि अगर हम कह दें कि सॉल्यूट का जो हमारा जो है उसके नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, एन वन मान ले रहे हैं, और सॉल्वेंट कितना मान ले रहे हैं, एन टू मान ले रहे हैं। तो नीचे यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसको हम लोग एक्स नहीं पढ़ते हैं, इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं, काई पढ़ते हैं। जो Mole fraction जो होता है उसको जो हमारा ये इसको शो एक्स ही करते हैं, लेकिन इसको पढ़ते क्या है, काई पढ़ते हैं इसको है, ठीक है। तो chi one is equal to N one हमने बताया, ऐसे number of moles of solute हमने क्या माने हैं, N one upon total number कैसे निकालेंगे, N one plus N two, ठीक है। वैसे फ्रैक्शन की बात कर ले रहे हैं, अब फॉर एग्जांपल कोई एप्पल है, अगर हम मान लीजिए एप्पल को चार पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, अब अगर हम उन चार पार्ट को दोबारा ऐड करेंगे तो जाहिर सी बात है पूरा एप्पल बन जाएगा, हमारा होल बन जाएगा ना। इसी प्रकार से जो Mole fraction होता है वो क्या होता है, हम कंपोनेंट्स को डिवाइड कर रहे हैं ना, उनके फ्रैक्शन में डिवाइड कर रहे हैं। इसका मतलब अगर हम सारे के सारे कंपोनेंट्स से Mole fraction को आपस में ऐड कर देंगे तो उनकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। ऐसा कि आप नीचे सेकंड वाले बॉक्स में देख भी सकते हैं क्या लिखा हुआ है, chi one plus chi two plus chi three up to chi N, वो उसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, वन के बराबर होगी। ये हमारी जो ये हमारा टर्म जो है ये बहुत सारे न्यूमेरिकल्स में भी काफ़ी यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट टर्म जो आ रहा है वो है molarity. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर भी न्यूमेरिकल्स काफ़ी मिल जाते हैं आपको हैं, इसको भी आगे पढ़ना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले इसकी डेफिनेशन भी आ जाती है, कभी कभी पूछ भी लेते हैं, तो उसमें क्या है, molarity, the number of moles of solute dissolved per litre of solution is called molarity of solution. मतलब कि कोई भी solution दिया गया उसमें एक लीटर में सॉल्यूट के कितने नंबर ऑफ मोल्स डिसॉल्व हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, molarity कहते हैं, और उसके किससे डिनोट किया जाता है, कैपिटल एम से डिनोट किया जाता है, ठीक है। अब इसके फॉर्मूले पर नजर डाल लेते हैं। फॉर्मूला क्या है इसका है, molarity is equal to number of moles of solute upon volume of solution, bracket में लिखा है इन लीटर। इसका आपको बहुत ध्यान रखना है कि जो वॉल्यूम ऑफ solution जो है वो हमेशा हमको लीटर में ही उसकी इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। ऐसा इसलिए अगर मान लीजिए उसमें कोई भी क्वेश्चन में हमको वैल्यू मिलीलीटर में दी गई है तो सबसे पहले उसको हम लोग लीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। अब इसके अगर यूनिट की बात कर लेते हैं, ऐसे आप जानते हैं कि नंबर ऑफ मोल सॉल्यूट किसमें निकालेंगे, जाहिर सी बात मोल्स का यूनिट क्या हो जाएगा, मोल ही होगा, और वॉल्यूम का यूनिट क्या हमने बताया यहाँ पर, लीटर है, तो इसका यूनिट क्या होता है, मोल पर लीटर या फिर मोल लीटर इनवर्स, ठीक है। चलिए अब आज के आखिरी टॉपिक में हम लोग मूव ऑन कर जाते हैं। आखिरी टॉपिक हमारा है molality. इसको भी हम लोग किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल एम से डिनोट कर देते हैं। अब इसकी डेफिनेशन क्या है, the number of moles dissolve per KG solvent is called molality of the solution, ठीक है। अब यहाँ पे गौर करने वाली चीज़ ये है कि ऐसे के फॉर्मूले में अगर आप नज़र डालते हैं तो यहाँ पर ऊपर वाला जो पार्ट है वो सेम रहेगा कि number of moles of solute हमारा molarity में भी निकाल रहे थे और नंबर ऑफ मोल्स सॉल्यूट हम लोग इसमें भी वैल्यू पुट कर रहे हैं। लेकिन अगर नीचे वाली चीज़ की बात कर लेते हैं तो उसमें क्या लिखा हुआ था कि उसमें था वॉल्यूम ऑफ solution और यहाँ पर है मास ऑफ सॉल्वेंट, वो वैल्यू ने पुट करी थी लीटर्स में और ये वैल्यू किसमें पुट करी हम लोगों ने, केजी में पुट करी है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना इस चीज़ का है। अगर यूनिट की बात कर लेते हैं तो सिमिलरली इसको भी कैलकुलेट कर सकते हैं हम लोग। कैसे कैलकुलेट करेंगे हम लोग, number of moles of solute उसका यूनिट क्या हो जाएगा, मोल अपॉन मास। मास का यूनिट ने क्या बताया, केजी। सिमिलरली अगर, अगर मान लीजिए किसी न्यूमेरिकल में आपको वैल्यू जो है वो ग्राम में फिर मिलीग्राम में दी गई है, सबसे पहले उसको किस में कन्वर्ट कर लेंगे हम लोग, केजी में कन्वर्ट कर लेंगे। तो इसी बेस पे अगर बात करते हैं तो फिर इसका यूनिट क्या हो जाएगा, molality का यूनिट। अगर मान लीजिए कभी कभार न्यूमेरिकल आता है, फिर शॉर्ट आंसर्स आ जाते हैं, वेरी शॉर्ट आंसर आ जाते हैं, तो क्या लिखेंगे इसमें कि its unit is mole per KG या फिर मोल कई मोल केजी इनवर्स। ठीक है, चलिए तो फिर आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसके सेकंड पार्ट के साथ में। Thanks for watching.